राम राम किसान भाइयों किसान भाइयों, <clears throat> आज हम बात करेंगे Larvin दवा के बारे में, जो एक सुंडी नाशक होती है। किसान भाइयों, ये Larvin दवा जो बायर कंपनी की आती है, Bayer crop science private limited company की, ये सौ ग्राम का पैक आता है। किसान भाइयों, सौ ग्राम का पैक यदि आप डेढ़ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका घोल बनाते हैं तो सौ ग्राम पैक का घोल आपका ये पैंतालीस से पचास लीटर पानी के लिए बन जाएगा। किसान भाइयों, आज अब हम बात करेंगे कि Larvin दवा काम क्या करती है। Larvin दवा का मुख्य कार्य है जो सुंडी होती है, फलों के अंदर है या आपके पत्तियों के ऊपर है या टहनियों के अंदर है, तो इसको मारने में बहुत ही अच्छी और बहुत ही व्यापक दवा है। इसके लिए किसान भाइयों, आपको यदि सुंडी से परेशान हैं तो आप Bayer crop science private limited company की जो Larvin दवा आती है, आप इसका डेढ़ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें। जैसे ही आप अपनी फसल पर छिड़काव करते हैं इसका, ये सुंडी <clears throat> आपकी 24 घंटे के अंदर अंदर नष्ट हो जाएगी और आपकी फसलें सुरक्षित हो जाएंगी। किसान भाइयों, ये सुंडी टमाटर के फलों के अंदर होती है, उसके बाद पत्तियों के ऊपर आप देखेंगे, पत्तियों के ऊपर अधिकतर फसलों में पत्तियों के ऊपर पत्तियों को चबा चबा कर खा जाते हैं, जिससे <clears throat> पौधों में भोजन बनाने की प्रकाश संश्लेषण क्रिया बाधित होने लगती है, पौधों का भोजन पूर्ण रूप से प्रभावित होने लगता है। इसलिए जब पौधों का भोजन नहीं बन पाता है तो पौधे कमज़ोर पड़ने लगते हैं और नष्ट हो जाते हैं, सूख जाते हैं। ऐसी कोई समस्या है तो आपके पत्तियों पर यदि कीड़ों का प्रकोप बहुत ज़्यादा है, रेंगने वाले कीटों का प्रकोप, तो आप बायर कंपनी की जो Larvin दवा है इसका डेढ़ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर आप अपनी खड़ी फसल पर छिड़काव करें। किसान भाइयों, आपने देखा होगा कि ये सुंडी अधिकतर शिमला मिर्च की फसलों में, फलों में ज़्यादातर लगती है। यदि आपके खेतों में शिमला मिर्च की खेती कर रहे हैं, आपके खेतों में शिमला मिर्च लगा हुआ है, तो आप Larvin दवा का प्रयोग करके सुंडी को नष्ट कर सकते हैं, सुंडी को नष्ट कर सकते हैं। किसान भाइयों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हरी हरी सुंडी होती है। हरी सुंडी के अलावा ये काले कलर की जो सुंडी है ये बहुत ही मजबूत होती है और इसको मारने में <clears throat> किसी अच्छी दवा की ही, किसी अच्छी गुणवत्ता वाली कंपनी की अच्छी दवा ही काम कर सकती है। तो इसमें सबसे ज़्यादा बेस्ट जो है Bayer crop science private limited company की Larvin दवा है। Larvin का प्रयोग करके आप इस काली वाली सुंडी को नष्ट कर सकते हैं किसान भाइयों। किसान भाइयों, काली सुंडी को नष्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आप जैसा कि देख पा रहे हैं, टमाटर के फलों में, ये टमाटर का फल है और उसकी पत्ती है, टमाटर के फलों में भी यही काली सुंडी है। तो काली सुंडी बहुत मजबूत होने के कारण ये आम दवाइयों से, आप कीटनाशक दवाइयों से नष्ट नहीं होती है, मरती नहीं है। तो इसको मारने के लिए Bayer crop science private limited company की Larvin दवा का प्रयोग करते हैं। Larvin दवा का प्रयोग डेढ़ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से करते हैं किसान भाइयों। इसके बाद में आता है मिर्च की फसल। मिर्च की फसल में भी सुंडी का प्रकोप बहुत अधिक होता है और मिर्च के अंदर जो सुंडी पाई जाती है वह नॉर्मल दवा से नष्ट नहीं होती है, क्योंकि मिर्च की फसल यदि आपके फसलें गर्मियों में लगी हुई हैं मिर्च की फसल, तो गर्मियों की सुंडी इतनी टेम्परेचर की वजह से इतनी मजबूत हो जाती है कि ये जल्दी से नष्ट नहीं होती है। यदि आपकी मिर्च की फसल लगी हुई है तो आप अपनी मिर्च की फसल में Larvin दवा का प्रयोग करके मिर्च की सुंडी को नष्ट कर सकते हैं किसान भाइयों। उसके बाद में आता है गर्मियों के दिनों में आप अक्सर देखते होंगे मक्के, ये मक्के की पत्ती दिखाई दे रही है, इसके ऊपर रेंगता हुआ कीड़ा दिखाई दे रहा होगा आपको भूरा भूरा रंग का। यदि आपकी मक्के की फसल में भूरी सुंडी का प्रकोप है तो आप Larvin दवा का प्रयोग करके इसे नष्ट कर सकते हैं। किसान भाइयों, मक्के की फसल में इसका प्रयोग, इस दवा का प्रयोग जो Larvin दवा है इसका प्रयोग एक ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से करना है। उसके बाद में किसान भाइयों आता है अन्य फसलों में भी, ये अन्य फसलों को भी बहुत अधिक प्रभावित करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पत्तियों के ऊपर एक एक कीड़े नहीं, एक एक जगह पर कम से कम पंद्रह पंद्रह बीस बीस कीड़े एकत्रित हैं। तो आप समझ लीजिए कि पत्तियों को ये कितनी जल्दी चबा कर नष्ट कर देंगे, जिससे आपकी फसलों पर सीधा असर पड़ता है और फसलें नष्ट हो जाती हैं। तो किसान भाइयों, आप इसकी रोकथाम के लिए Larvin दवा का प्रयोग करें एक एक से डेढ़ ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से। किसान भाइयों, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद किसान भाइयों।